कैपेसिटर। जस्ट अभी मैंने इसमें चर्चा किया कि अगर change in voltage, that is change in voltage, change in voltage की समस्या हो तो उसको हम लोग वहाँ पे उपयोग करते हैं कैपेसिटर, यानी उसको हम लोग बोल सकते हैं D V by D T. कहीं भी समस्या हो चेंज इन वोल्टेज, वोल्टेज कम हो रहा है या वोल्टेज फ्लक्चुएटिंग है, और ये जितनी समस्याएँ जो है सबसे ज़्यादा आपको जो क्रिएट होता है that is in the case of the, uh, AC circuit. तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कैपेसिटर्स का ही हम लोग उपयोग करते हैं। तो कैपेसिटर्स क्या है कि बहुत प्रकार से बनाए जाते हैं, सर्कुलर कैपेसिटर, रिंग का, बहुत डिजाइन का। जनरल जो हम लोग कैपेसिटर बनाते हैं, देखिए पैरेलल प्लेट लेते हैं, दो मेटेलिक प्लेट, एक आपका इधर प्लेट टर्मिनल निकाल दिया, इसके बीच में क्या करते हैं, डायलेक्ट्रिक्स को भरते हैं। डायलेक्ट्रिक्स, डायलेक्ट्रिक्स। अब डायलेक्ट्रिक्स होता क्या है, डायलेक्ट्रिक्स जस्ट लाइक का इंसुलेटिंग मटेरियल। आप जैसे इसमें कॉटन है तो कॉटन भी आपका डायलेक्ट्रिक्स हो सकता है। आप जैसे पंखा में कंडेंसर का उपयोग करते हैं। कैपेसिटर का जो कमर्शियल लैंग्वेज है जो मार्केट में, उसको हम लोग बोलते हैं कंडेंसर। जैसे मार्केट में जाओगे तो आप कैपेसिटर तो वो कंफ्यूज हो जाए, लेकिन जब तुम कंडेंसर बोलोगे तो वो समझ जाएगा कि कंडेंसर। तो ये डायलेक्ट्रिक्स का प्रयोग करते हैं। Dielectrics is just like insulating material होता है, that is जो इलेक्ट्रिक को इंसुलेट करता है, जो पास करंट को नहीं। ओके, देखिए हम लोग कैपेसिटर बात इसमें मैं बोला कि दो प्लेट लेते हैं जनरल में, आ, हम्म, दो प्लेट लिया मैंने यहाँ पे पैरेलल मेटेलिक प्लेट, उसके बीच में मैंने डायलेक्ट्रिक्स पूरा भर दिया। ये डायलेक्ट्रिक्स मतलब जस्ट लाइक इंसुलेटिंग मटेरियल, जैसे आप पेपर भी उपयोग होता है आजकल, वाइल का भी प्रयोग किया जाता है, इलेक्ट्रोलाइटिक वाइल का भी प्रयोग किया जाता है, इसको हम लोग इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर भी बोलते हैं। और ये दोनों के बीच हम लोग सप्लाई जो भी प्लस माइनस डीसी देना है या फिर आप जो एसी देना है, जनरली हम लोग एसी में ही प्रयोग करते हैं। और पल्सेटिंग डीसी सप्लाई होता है तब वहाँ पे हम लोग कैपेसिटेंस का रेडियो में, रेजोनेंस कंडीशन में बहुत सारे जगह इसका उपयोग करते हैं। तो ये डायलेक्ट्रिक्स का काम क्या होता है, चार्जेस को ब्लॉक करके, मतलब चार्जर को इधर से इधर पास नहीं होने देगा। मतलब चार्ज जस्ट इसको बोल सकते हैं कि it is a storage device, इसको हम लोग बोल सकते हैं स्टोरेज डिवाइस, यानी चार्ज को स्टोरिंग करता है, that is known as the charge storing devices. Charge storing device. कोई पूछेगा कि चार्ज को कौन स्टोर करता है, that is the capacitor, और उसको आप लोग मार्केट लैंग्वेज में उसको आप लोग कंडेंसर भी आप इस लोग बोल सकते हैं। तो इसको कैप, इसका जो प्रॉपर्टीज है तो हो गया कंपोनेंट, जो प्रॉपर्टीज हो गया उसको हम लोग बोलते हैं that is known as the capacitance.
कि कब मटेरियल जो आपका चार्ज को स्टोर करे, the property of material which store the charge, मतलब कि पर पोटेंशियल, जैसे आप अपने अप्लाई किया, एक वोल्ट अप्लाई किया, फिर आपने दो वोल्ट अप्लाई किया, फिर तीन वोल्ट अप्लाई किया, फिर चार, पाँच, छः, सात, जैसे जैसे आप अप्लाई करते जाओगे तो आपका क्या होगा कि चार्ज स्टोरेज होते चला जाएगा। तो वो मतलब उसको हम लोग बोल सकते हैं the capacity of a capacitor to store the charges per unit potential difference, per unit voltage या पर यूनिट पोटेंशियल, यानी उसको डिफाइंड हम लोग डिफिनेशन दे सकते हैं कि the capacity of capacitor capacitor to store the charge, charge मतलब हो गया आपका Q per unit potential difference. तो जनरली हम लोग जो Q बराबर लिखते हैं that is the C into V, और C बराबर लिखते हैं Q by V। तो जो कैपेसिटेंस का जो यूनिट होता है उसको हम लोग बोलते हैं generally that is known as the farad. Farad scientist थे, उन्हीं के नाम पे रखा गया, that is the unit that is known as the capacitance unit that is known as the farad. लेकिन आप जब मार्केट में खरीदने जाओगे रजिस्टर आपको एक ओम, दो ओम, पाँच, पचास, सौ किलो ओम मिलेगा। कॉइल भी आपको मिली हेनरी, माइक्रो हेनरी से लेके हेनरी तक मिलेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है कि कैपेसिटेंस जो है आपका एक फैराड का नहीं मिलेगा कहीं भी। जैसे आपको पूछ दे क्वेश्चन कि आप एक फैराड का कैपेसिटर आप खरीद के लेके आइए, तो आप खरीद के नहीं लेके आ सकते हैं। उसका कारण क्या है कि हम लोग एक डायमेंशनल फार्मूला हम लोग बताते हैं, एक मिनट, हम्म, हम्म। सी बराबर लिखते हैं A epsilon naught by D. अब देखिए इसका एक क्यों नहीं एग्जिस्ट करता है one farad capacitor. Let us suppose हम लोग क्या करते हैं कि एरिया को हम लोग क्या कर लेते हैं कि प्लेट का वन मीटर एरिया निकालना है तो एरिया हम लोग रहने देते हैं, हम्म, एरिया हमको निकालना है कि what will be the area, कितना एरिया हो सकता है। तो मान लिया कि हमने दो प्लेट लिया, वन मीटर दोनों के बीच हम लोग क्या किया, डिस्टेंस को अपार्ट रखा, इसमें जो भी डायलेक्ट्रिक्स वगैरह मैंने भर दिया। एप्सिलॉन not को बोलते हैं that is known as the permittivity of the free space, और जिसकी जो वैल्यू होती है इलेक्ट्रिक फील्ड में एप्सिलॉन not बराबर eight point eight five four into ten to the power minus twelve farad per metre. अब देखिए यहाँ पे क्या है, अब पुट करते हैं वैल्यू कि what will be the value of, तो हम लोग क्या करते हैं कि सी को मान लेते हैं वन फैराड, सी बराबर, तो ए बराबर क्या हो जाएगा C into D by epsilon naught. चलिए पुट कीजिए सी वन गुने डी, डी आपका हो जाएगा वन एप्सिलॉन not हो जाएगा eight point eight five four into ten to the power minus twelve metre, uh, farad पर मीटर। अब ये ten to the power minus twelve जब ऊपर जाएगा ten to the power twelve पे, जब इसको आप डिवाइड कीजिएगा तो ये आपका अर्थ के रेडियस से भी बड़ा हो जाएगा। अर्थ का जो आपका रेडियस आता है बाबू वो आपका चौंसठ सौ किलोमीटर है, उससे भी बड़ा आ जाएगा। तो बताओ एक फैराड का कैपेसिटर एग्जिस्ट करेगा, जब अर्थ से ही बड़ा हो जाएगा इसका एरिया तो एग्जिस्टिंग है। तो इसीलिए जनरली जो कैपेसिटर्स का जो हम लोग, अ, यूज़ करते हैं वो आपका जनरली आपको आएगा माइक्रोफैराड, पीकोफैराड में मिलेगा। जब भी आप मार्केट में जाइएगा आपको माइक्रोफैराड, पीकोफैराड में ही। तो यहाँ पे तीनों एलिमेंट का मैंने चर्चा किया। कैपेसिटर का काम है कि चेंज इन वोल्टेज की समस्या होगी तो वहाँ पे कैपेसिटर वर्क करेगा, चेंज इन करंट की समस्या होगी अपोज करना उसका यहाँ पे इंडक्टर काम करेगा, और करंट को फुल्ली ब्लॉक करना है तो हम लोग उसका प्रयोग करते हैं that is known as the resistor. अब देखिए मैं तीनों कंपोनेंट को आपको हम पिक्चर में दिखाते हैं कि वो आपको कैसा दिखता है। ओके देखिए, okay this is your condenser. देखिए यहाँ पे लिखा हुआ कंडेंसर आपका सिक्स माइक्रोफैराड। देखिए clearly it is visible six, uh, uh, six microfarad, four fifty volt AC. Six microfarad कहने का मतलब हो गया six into ten to the power minus six farad. एक फैराड का कहीं आपको नहीं मिलेगा। अब ये देखिए छोटा छोटा माइक्रो एक सौ चार एम, एक सौ चार के लिए सब कोडिंग किया हुआ है थर्टी फाइव वोल्ट का। ये छोटा छोटा कंडेंसर जो है आपका रेक्टिफायर्स वगैरह में प्रयोग होता है या इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में, और ये बड़ा वाला कंडेंसर आपका फैन में, मोटर का, मोटर जो है, मोटर के स्टार्टिंग जो आपका जो होता है कैपेसिटेंस की जो डिटेल्स प्रॉपर्टी है इसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फेजर, वो हम लोग जब एसी सर्किट एनालिसिस करेंगे तो उसमें डिटेल्स से जस्ट बेसिक जान रहे हैं। तो मोटर स्टार्टिंग में उपयोग होता है, बहुत जगह पावर सिस्टम में उपयोग होता है इसका। तो ये आपका देखिए आपका ये कंडेंसर हो गया सिक्स माइक्रोफैराड। ये छोटे छोटे कंडेंसर हो गए, that is the electronics components में उपयोग इसका हम लोग करते हैं। और जितना ये, ये जितना एक कंपोनेंट हो गया आपका रेक्टिफायर सर्किट हो गया, बाकी जो भी जहाँ पे जिस ढंग से ज़रूरत होता है रेडियो ट्रांजिस्टर सभी जगह उपयोग। ये जो बड़ा है मोटर स्टार्टिंग में उपयोग होगा, और नहीं तो आपका ये एक मिनट, हम्म, मोटर स्टार्टिंग या फिर आपका फैन का स्टार्टिंग, फैन भी क्या जस्ट लाइक अ मोटर है, वो सब चीज़ों में इसका उपयोग करते हैं। पावर सिस्टम में भी कंडेंसर का उपयोग होता है। आप जैसे ग्रिड जाते हो, कभी विजिट करते तो वहाँ पे देखिएगा कैसे इस ढंग का कैपेसिटर, हम्म, इस ढंग का आपको क्या होगा कि टैंक सिलेंड्रिकल टाइप में पोर्शन में इस ढंग का आपको, इस ढंग का, सिलेंड्रिकल पोर्शन में आपको इस ढंग का कंडेंसर क्या होगा, आपको लटका हुआ दिखता है। तो ये क्या होता है कि पावर फैक्टर करेक्शन वगैरह में उपयोग करेंगे, जो डिटेल्स हम लोग आपको और बताएंगे। नेक्स्ट हम लोग कॉइल दिखा देते हैं आपको। देखिए ये ये हाँ, ये देखिए आपका कॉइल हो गया, that is known as the inductor. This is known as the inductor. देखिए यहाँ पे दो इंडक्टर है, एक आपका ये वाला इंडक्टर है, हम्म, ये देखिए आपका एक इंडक्टर है। इसमें देखिए होता क्या है, इसमें कॉपर ये वायर होता है, और ये कॉपर वायर जो नॉर्मल कॉपर नहीं होता उसको हम लोग बोलते हैं that is known as the enamelled insulated copper wire, enamelled insulated copper wire, जिसपे हम लोग वार्निश, ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है उसका हम लोग वार्निशिंग करते हैं। जैसे आपका जनरल जो कॉपर वायर है आपका वो पीवीसी इंसुलेटेड होता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या है कि मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करना रहता है, तो इसको हम लोग इनामिल्ड इंसुलेटेड कॉपर वायर रखते हैं। तो ये क्या होता है, ये अंदर क्या होता है कि ये एक आपका आयरन का कोर होगा, सॉफ्ट आयरन जिसको हम लोग बोलते हैं, और यहाँ पे क्या किया जाता है, इस ढंग से, इस ढंग से टोटल इसमें वाइंडिंग को चढ़ा दिया जाता है और पूरा इसको पैक कर दिया जाता है वार्निशिंग से, या फिर जो उसमें गम लगाया जाता है उसका जो इलेक्ट्रिकल का अलग इंसुलेटिंग होता है, ओके, वहाँ से हम लोग क्या कर लेते हैं कि इसको उपयोग कर लेते हैं। तो ये आपका हो गया that is the, ये हो गया एयर कोर। अब देखिए दूसरा ये अलग टाइप का है, इसको हम लोग बोलते हैं सॉलिनॉइड, इसको हम लोग बोलते हैं, जिसमें क्या है ये जो कोर है वो आपका सर्कुलर टाइप का इस ढंग का है, इस ढंग का आपका कोर है, मतलब इसको बोल सकते हैं सर्कुलर मैग्नेटिक सर्किट है। और यहाँ पे क्या है कि आपका पूरा ये बाइंडिंग, टोटल बाइंडिंग इस पे चढ़ाया हुआ है, दो छोर आपका, एक लाइन एक न्यूट्रल या फिर आपका प्लस या माइनस जो भी आप कनेक्शन दोगे उपयोग कर। तो ये आपका हो गया that is known as the inductor. अब देखिए, अब ये जो देखिए आप यहाँ पे देखिए क्लियर पता चल रहा है, ये आपका हो गया नेकेड वायर हो गया, यहाँ पे कनेक्शन देंगे, यहाँ पे देखिए इंसुलेटेड है, यहाँ पे देखिए यहाँ से इंसुलेशन इसका स्टार्ट है। तो ये जो इंसुलेशन होता है पतला इंसुलेशन वार्निश का चढ़ाया जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं इनामिल्ड इंसुलेटेड। और काफ़ी अगर हैवी मैग्नेट बनाना है, काफ़ी बड़ा बनाना है, ट्रांसफार्मर का बनाना है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सुपर इनामिल्ड बोलते हैं। सुपर इनामिल्ड हम लोग उस पर चढ़ाते हैं, super enamelled insulated copper wire का प्रयोग करते हैं। आपका घर का जो वायरिंग है और जो फैन में जहां भी उपयोग करते हैं वो आपका हो गया पीवीसी इंसुलेटेड। पीवीसी मतलब हो गया आपका पॉली विनाइल क्लोराइड। तो देखिए ये आपका हो गया टोराइडल या सोलिनॉइड, ये हो गया सिंपल आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट्स जिसको आप लोग इंडक्टर कॉइल बोलते हैं। अब देखिए next that is the resistor. देखिए ये आपका रजिस्टर है। हम्म। अब ये रजिस्टर में देखिए ये इतने सारे रजिस्टर हैं, इसी टाइप का आपको मार्केट में जाइएगा तभी देखिए इसमें कलर कोड किया हुआ है, देखिए ऊपर गोल्डन किया हुआ है, कहीं येलो है, गोल्डन है, ब्राउन कलर है, गोल्डन है, येलो है। तो ये क्या होता है, ये कलर कोड से हम इसका वैल्यू निकालते हैं कि कितने वैल्यू। जैसे आप अब तो कलर कोड का समस्या ही खत्म हो गया, क्योंकि हमारे पास now we are digital multimeters, analogue multimeters, सब चीज़ हमारे पास क्या है कि अवेलेबल्स हैं। तो एनालॉग डिजिटल सारे चीज़ जब अवेलेबल हैं तो हमें कोई समस्या नहीं होती। हम डायरेक्ट क्या करते हैं, टच कराए यहाँ पे और मल्टीमीटर से निकाल लिए रेजिस्टेंस। अगर आपको नहीं पता है तो कलर कोड का प्रयोग कीजिएगा। कलर कोड आप पढ़े होंगे, नहीं होगा तो बाद की क्लास में कभी हम इसको डिस्कस कर देंगे कि कैसे इसका वैल्यू निकालते हैं देख के। तो जनरली जो रजिस्टर है इस टाइप का प्रयोग किया जाएगा। अब नया जो एडवांस टेक्नोलॉजी ये भी आपका खत्म हो गया। अब नया जो आ गया that is known as the micro resistor. Micro resistor आपको पता नहीं चलेगा, इतना बारीक रहेगा। जैसे आपका जो नई जो टेक्नोलॉजी आपके पास जो आई है एलईडी, एलईडी टेलीविज़न हो गया, मोबाइल हो गया, इसमें इतना बड़ा रजिस्टर लगाने पे जगह बहुत स्पेसियस हो जाएगा, बहुत ज़्यादा जगह छेक लेगा। तो वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, माइक्रो रजिस्टर्स का प्रयोग करने लगे हैं। माइक्रो रजिस्टर छोटा छोटा एकदम माइन्यूट माइन्यूट रजिस्टर्स का उपयोग टेक्नोलॉजी आ गया, तो वो ये भी हट गया, लेकिन ज़्यादातर यही हम लोग उपयोग करते हैं। और रेजिस्टेंस को जनरली तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। एक होता है low value, low value resistance, दूसरा होता है मीडियम और तीसरा होता है हाई। लो हो गए, लो वैल्यू में जो होता है generally less than sorry less than one ohms, one ohm से आपका क्या हो जाएगा कि आपका कम हो जाएगा, मीडियम आपका वन ओम से बड़ा हो जाएगा, और जो आपका हाई हो जाएगा that is the thousand ohm, ten thousand ohm या फिर आपका मेगा ओम में चला जाएगा। तो ये आपका हो गया हाई वैल्यू रजिस्टर। तो high value resistors, medium resistance और लो वैल्यू रेजिस्टेंस, तीन रेजिस्टेंस का हम लोग जनरली उपयोग में लेके आते हैं। तो ये हो गया तीन कंपोनेंट। यही तीन कंपोनेंट को उपयोग करके हम लोग क्या करते हैं, टोटल इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हम लोग बनाते हैं। टोटल, जैसे आपका जनरेटर की बात करें तो कॉइल लगा होता है, कॉइल क्या हो गया, just this thing inductor. Current को ब्लॉक किए, रजिस्टर लगा दिए। <coughs> चेंज इन वोल्टेज का समस्या हुआ, that is we use the capacitors. हम लोग सॉरी, हम्म, यहाँ पे जो आपका कैपेसिटर्स जो है ये हम लोग देखें, ये कैपेसिटर्स का हम लोग उपयोग कर लिए। तो यही तीन कंपोनेंट है टोटली इलेक्ट्रिकल्स को डिफाइन करता है, जिसमें जो सबसे जो क्रिटिकल एलिमेंट्स हैं वो आपका, अ, that is the capacitor and the inductor. यही दो जो है क्रिटिकल एलिमेंट्स हैं जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी बढ़िया बनाते हैं, कैपेसिटर एंड द इंडक्टर, क्योंकि यही दो है। बिहेवियर कुछ अलग होता है। ये देखिए रजिस्टर में जो है आप वन मिनट, एसी दीजिए चाहे डीसी, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सेम बिहेव करेगा। लेकिन जब कैपेसिटर में आइएगा तो एसी में कुछ अलग बिहेव करेगा, डीसी में कुछ अलग बिहेव करेगा, इंडक्टर में आएंगे तो वो भी एसी डीसी में अलग बिहेव करेगा। तो इनके बिहेवियर्स के अलग-अलग बिहेवियर्स के कारण बहुत सारे हम लोगों ने कंपोनेंट्स को डिज़ाइन किया है और बहुत सारे हमारे पास इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट सब कुछ डिज़ाइन इन्हीं तीनों एलिमेंट से किए जाते हैं। Now we will come to the next, that is the classification of electrical materials. Okay. Okay. Classification of electrical materials. देखिए तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, जो मैंने आपको नोट्स में ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दिया गया व्हाट्सएप पे। First that is known as the conductor, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं सुचालक। दूसरा हो गया सेमीकंडक्टर, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं अर्धचालक। और तीसरा जो हो गया that is known as the insulators, जिसको हम लोग बोलते हैं that is known as the कुचालक। Okay, Hindi, okay okay, इसको कुचालक। अब देखिए यही जो मटेरियल्स होते हैं इसी पे हम लोग क्या करते हैं, total electrical and electronics based है। ऐसा नहीं समझिए कि इंसुलेटर हमारा करंट नहीं काम अथी ब्लॉक करता है, इसमें फ्लो नहीं करता, इसका काम नहीं, इसका बहुत बड़ा काम है। इलेक्ट्रिकल में तीनों का इंपॉर्टेंस है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी तीनों का इंपॉर्टेंस। जस्ट अभी मैंने चर्चा किया कि जो कैपेसिटर था उसमें क्या भरे थे, इंसुलेटर, डायलेक्ट्रिक्स। अब मान लिया कि आप देखते होंगे कभी-कभी पोल आपके घर पे बिजली आता है, तो वहाँ पे क्या करते हैं, वहाँ पे देखते होंगे कि इस ढंग का जैसे आपका पोल है, तार है, तो यहाँ पे देखते होंगे इस ढंग का एक, इस ढंग का, इस ढंग का यहाँ पे एक इंसुलेटर, इसके ऊपर से ऐसे वायर गया, तो ये वायर को यहाँ से टच नहीं होने देता है। तो ये ऐसा नहीं कि इंसुलेटर्स का हमारा इलेक्ट्रिकल में उपयोग नहीं है, वेरी वास्ट उपयोग है, बहुत ज़्यादा। तीनों का एक्सपीरियंस रहता है, तीनों का उपयोग करके हम लोग क्या करते हैं टोटल। ये सबसे ज़्यादा जो है आपका इलेक्ट्रॉनिक्स में उपयोग होता है। इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट जितने बनते हैं सब सेमीकंडक्टर से ही बनते हैं। और इलेक्ट्रिकल का जो सबसे ज़्यादा जो उपयोग है कंडक्टर एंड the insulators. अब देखिए कंडक्टर्स का खासियत क्या है। कंडक्टर्स का सबसे पहला खासियत हो गया वेरी लो रेजिस्टेंस, इसमें रेजिस्टेंस बहुत कम होगा, इसी कारण से करंट फ्लो हो जाता है, पहला। दूसरा, मेटेलिक बॉन्ड इसमें पाया जाता है। मेटेलिक बॉन्ड इजीली से आराम से ब्रेक कर जाएगा, ब्रेक ही रहता है आराम से। एक जो होता है जो उसको बोलते हैं आउटर ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है उसमें फ्लो करते रहते हैं, जिसके कारण से आपका क्या होता है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट थी, करंट कभी भी फ्लो कर सकता है इलेक्ट्रॉन्स। तीसरा इसमें होता है that is the positive temperature coefficients. Positive temperature coefficients, इसका कहने का मतलब क्या हुआ कि as temperature increases resistance also increases, as temperature decreases resistance also decreases. इसका एग्जाम्पल लेके चलें तो जितने मेटेलिक जैसे हो गया आपका कॉपर, आपका सिल्वर, सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी याद रखिएगा, इस गोल्ड से भी अच्छा है ये ए यू, लेकिन सोना चांदी का तार नहीं बना सकते due to the cost. Aluminium, F E, सबसे ज़्यादा ये दोनों और इसका प्रयोग हम लोग करते हैं, यही तीनों कंडक्टर्स का उपयोग करते हैं। आजकल इसका, इसका एलॉय भी बनाया जा रहा है, ब्रास वगैरह कुछ कुछ मिक्स करके कहीं जहाँ पे जितना रेजिस्टेंस कम से कम कर सकें। तो ये आपका हो गया that is the metallic. तीस दूसरा जो आपका है that is the semiconductor. अब सेमीकंडक्टर के बारे में ओके, पहला इसका देखिए सबसे first medium resistance. Medium resistance कहने का मतलब क्या हो गया कि ना ज्यादा ना कम, बीच वाला, जिसको बोल सकते हैं कि ना ज्यादा है ना कम है, क्योंकि तभी तो इसको क्या है कि हम लोग जैसे हीट करते हैं तुरंत इसका कंडक्टिविटी क्या होता है, इसका बढ़ने लगता है। दूसरा जो इसका हो गया, इसका होता है लूज कोवेलेंट बॉन्ड्स। मैं प्री लूज और एक होता है प्रीडोमिनेंट। लूज मतलब हो गया केमिस्ट्री में जिसको हम ब्रेक कर सकते हैं हीट करके, या फिर उसके जो बॉन्डिंग जो नेचर है इलेक्ट्रॉन्स को, जो भी पार्टिकल्स उसको हम ब्रेक डाउन कर सकते हैं, लूज कोवेलेंट बॉन्ड्स। तीसरा जो हो गया इसका आपका नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट, यही इसका खासियत है, नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट। अब निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट कहने का मतलब क्या हो गया कि as temperature increases conductivity increases, मतलब कि टेम्परेचर और रेसिस्टिविटी और टेम्परेचर में अगर लेके चलें तो resistivity is inversely proportional to the temperature. As temperature increases resistivity decreases and as temperature decreases resistivity increases. हम लोग आप नया टेक्नोलॉजी की बात करें तो सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपका सोलर सेल।
सोलर सेल देखते हुए कि धूप में लगाया जाता है और सबसे ज़्यादा जो इसका उपयोग है आपका राजस्थान और गुजरात के डेजर्ट एरिया में लगाया जाता है, जहाँ पे दिन में भी टेम्परेचर 45 से 50 डिग्री सेल्सियस रहते हैं। तो जैसे ही जब आपका टेम्परेचर बढ़ेगा, कंडक्टिविटी बढ़ता जाएगा और ज़्यादा करंट जनरेट करता जाएगा। तो ये सेमीकंडक्टर्स का हम लोग उपयोग सोलर सेल्स में, जितने आपके मोबाइल्स हो जाएं, टेलीविजन्स हो जाएं, सब में सेमीकंडक्टर्स का ही चिप का प्रयोग करते हैं। और उसके जो सारे के सारे एग्जाम्पल जो होते हैं, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ये तीन का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है, सिलिकॉन, जर्मेनियम और आर्सेनिक का। ये तीन को मिक्स करके मिला के इसकी कंडक्टिविटी को और बढ़ाया जाता है। तो सेमीकंडक्टर्स आपका है, जिसका सबसे बड़ा जो खासियत है इसका कि लूज कोवेलेंट बॉन्ड, हम इसको कोवेलेंट बॉन्ड को इजीली ब्रेक कर सकते हैं। और दूसरा नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट की एज टेम्परेचर इंक्रीज उल्टा रेजिस्टेंस आपका घटेगा और जैसे ही टेम्परेचर घटेगा रेजिस्टेंस आपका बढ़ना चालू कर जाएगा। तो रात में सोलर सेल कभी काम नहीं करता। आपने जानते होंगे कि ठंडे प्रदेश में लद्दाख जैसे हो गया, कश्मीर हो गया, जहाँ पे हम लोग सोलर सेल का उपयोग नहीं कर सकते, जहाँ पे साल में 9 से 10 महीने धूप कड़कड़ रहती है राजस्थान में, गुजरात में, कुछ बिहार के भी इलाकों में रहती है, झारखंड में, तो वहाँ सब हम लोग सोलर सेल्स का उपयोग। लेकिन इसका डिमेरिट सही है कि इसकी एफिशिएंसी उतनी नहीं है, लेकिन धीरे धीरे हम लोग ग्रीन एनर्जी की ओर बढ़ रहे हैं। ओके, नेक्स्ट जो है हमारा इंसुलेटर। इंसुलेटर्स सुनने में तो लगता है इसका कोई काम नहीं, लेकिन ये बहुत बड़ा काम करता है। इंसुलेटर्स का सबसे पहला होगा प्रीडोमिनेंट कोवेलेंट बॉन्ड्स, जल्दी ब्रेक नहीं होगा कोवेलेंट बॉन्ड्स। इसको तोड़ने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा हीट और काफ़ी हाई वोल्टेज की आवश्यकता होगी, तभी जाके ये क्या होगा, कंडक्टर्स बन पाएगा, वो भी कुछ पल के लिए, फ्रैक्शन, और ऐसा नहीं कि कंटिन्यूअस कंडक्टर बन जाइए। या फिर इसकी जो अंदर की जो बॉन्डिंग है मेटेलिक स्ट्रक्चर, वो ब्रेक डाउन कर रहा है due to temperature, heat and light, जिसके कारण, तो उस कारण पे ये क्या कर सकता है। नेक्स्ट इसका है that is the, इसका भी हम लोग बोल सकते हैं negative temperature, negative temperature coefficient में इसको डाला गया है। नेगेटिव ऐसा होना चाहिए जीरो कोफिशिएंट कि ना तो ये टेम्परेचर बढ़ने घटने पर कोई फर्क, लेकिन कभी-कभी होता है कि टेम्परेचर कोई चीज़ में बढ़ाया जाता है तो कंडक्टिविटी बढ़ जाती है, इसलिए इसको भी हम लोग निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट करते हैं। तीसरा इसका काम क्या है, करंट को ब्लॉक करने के लिए, करंट को ब्लॉक करने के लिए पूरी तरह से अगर ब्लॉक करना है इंसुलेटर डाल दीजिए, करंट को ब्लॉक कर देगा, कोई मतलब नहीं है। और एग्जाम्पल्स में ले सकते हैं, बहुत सारे हैं। सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं हम लोग रबर, लेदर, माइका, माइका सबसे गुड क्वालिटी इंसुलेटर है, इसको जल्दी ब्रेक करना मुश्किल होता है, इसलिए जहां भी हाई वोल्टेज होगा application, very very high voltage, मतलब तैंतीस के वी, छियासठ के V, hundred, two hundred, seven hundred, eight hundred kilo volt, K V मतलब होता है किलो वोल्ट, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा हम लोग क्या करते हैं, माइका इंसुलेशन का ही प्रयोग करते हैं। माइका ज़बरदस्त हो गया, वुड लकड़ी का हो गया, प्लास्टिक्स, ये सब क्या हो गया आपका, जितना का जितना सब है सब का सब ही आपका that is the comes under the property of that is the insulator. इसका जो रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस वेरी वेरी हाई, जिसको हम लोग बोल सकते हैं मेगा ओम में, मेगा ओम। अब सोच लीजिए मेगा ओम मतलब हो गया ten to the power six, mega ohm उससे भी ज़्यादा होता है, mega ten to the power seven, ten to the power eight, ten to the power nine. उस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके सौ पचास के रेंज में लाना that is not possible. तो ये आपका इंसुलेटर, तो तीनों का हमारा इलेक्ट्रिकल में उपयोग है, इलेक्ट्रॉनिक्स में भी उपयोग है, क्योंकि अगर देखिए अगर कोई भी आप मूवी देखते हो तो उसमें जब तक हीरो का तभी महत्व है जब तक उसमें विलेन है। तो यहाँ पे अगर मान लिया कि कंडक्टर और सेमीकंडक्टर हीरो है तो आपका इंसुलेटर विलेन है, उसका भी उपयोग है। अगर उसके बिना आप इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में वर्क नहीं कर सकते, क्योंकि हर जगह हमको कहीं करंट रोकना है, कहीं ब्लॉक करना है, कहीं इंसुलेटर का प्रॉपर्टी का उपयोग करना है, तो वो हम लोग उपयोग करते हैं। एक मिनट, अब देखिए इसका हम कोफिशिएंट्स का ग्राफ बताते हैं। Okay okay, this is the temperature, X axis पे हमने लिया डिग्री सेल्सियस में, और यहाँ पे हमने क्या किया, रेसिस्टिविटी जिसको हम लोग ओम मीटर में लिया। तो मान लिया कि ये आपका एक ग्राफ आएगा that is the zero coefficients का, और ये आपका एक आएगा पॉजिटिव कोफिशिएंट, और एक आपका आएगा ये नेगेटिव कोफिशिएंट। तो ये जो आपका हो गया जीरो कोफिशिएंट मतलब न्यूट्रल, ये आपका हो गया पॉजिटिव कोफिशिएंट्स, ये आपका हो गया निगेटिव, क्योंकि देखिए इसका स्लोप जो है डाउनवर्ड्स है, इसका जो स्लोप है that is known as the upwards है। तो यहाँ पे इसको निगेटिव कोफिशिएंट में आपका आ गया सेमीकंडक्टर्स, जितने सेमीकंडक्टर्स हो गए सब आपका निगेटिव कोफिशिएंट्स में आ गए, और ये जितने पॉजिटिव हो गए आपका मेटेलिक कंडक्टर्स में आ गया। तो रेसिस्टिविटी इसका डाउन कर रहा है जी। तो देखिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इस पॉइंट पे देखिए रेसिस्टिविटी बहुत कम है, इस पॉइंट पे टेम्परेचर कम है, रेसिस्टिविटी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम लोग इस हिसाब से डिनोट करते हैं। और पॉजिटिव में देखिए कि एज टेम्परेचर इंक्रीज है, जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है रेसिस्टिविटी बढ़ता, टेम्परेचर घट रहा है रेसिस्टिविटी घटता जा रहा है, घटता जा रहा है, घटता जा रहा है, और जैसे जैसे बढ़ रहा है बढ़ता जा रहा है। तो निगेटिव में सेमीकंडक्टर्स और इंसुलेटर्स, और इस जी इसमें पॉजिटिव में जनरली हम लोग मेट-, मेटेलिक कंडक्टर्स को लेके चलते हैं, जिससे आपका कॉपर, एल्युमिनियम, जिंक जितना जो कंडक्टर्स में उपयोग में लेके आते हैं। अब आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, हम्म। पानी।